हेलो दोस्तों, STOCK MARKET की एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ, एक छोटी सी है, जहाँ पर ए, मेरा एक दोस्त है और उनके पापा ट्रेडिंग किया करते थे कभी, ओके, या इन्वेस्टिंग करते होंगे। तो वहाँ पर उन्होंने मुझे बताया, मेरे दोस्त ने बताया कि यहाँ यहाँ पर STOCK MARKET में आ, मेरे पापा ने भी काम करते थे, बट उनका पैसा यहाँ पर नहीं बना। तो STOCK MARKET जुआ है, सट्टा है, इसी तरीके से कह के यहाँ पर नकार दिया। आ, तो हो एक एक हो सकता था कि वो उनके उसे के पापा बताते कि हाँ यहाँ पर आप STOCK MARKET में पैसा बनता है, बट किस तरीके से बनता है, वो उन्होंने उन अपने बेटे को नहीं बताया, नॉट एन इशू। बट उसने दोस्त ने बताया कि मेरे पापा ने पैसा नहीं कमाया, बट मेरे पापा जिन्हें टिप्स दिया करते थे, ओके, मेरे पापा के फ्रेंड, उन्होंने बहुत पैसा कमाया। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है कि उसके आ, उनके पापा के दोस्त ने तो पैसा कमाया, बट उसके पापा ने पैसा नहीं कमाया। तो इसके पीछे का सिंपल सा रीज़न ये है कि उसके पापा या तो ट्रेडिंग करते होंगे, और ट्रेडिंग करते होंगे तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने लॉस खा लिया होगा और उन्होंने प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं किया होगा, जिस वजह से वो यहाँ पर अनसक्सेसफुल रहे। बट अगर हम बात करें उनके दोस्त, तो उनके दोस्तों ने उनकी टिप्स जरूर ली, बट उन्होंने ट्रेडिंग नहीं करी होगी। ये ट्रेडिंग करी होगी तो कुछ ना कुछ वो जो प्रिंसिपल्स होते हैं उन्होंने फॉलो किया होगा और उसके बेसिस पे वो यहाँ पर बढ़िया बन गए होंगे, उन्होंने अच्छा पैसा कमाया होगा, या फिर उन्होंने जो उन्हीं स्टॉक्स को या अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए रखा होगा, जहाँ पर उनका अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा। तो इसलिए याद रखिए, ट्रेडिंग करते हैं तो प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं, एज वेल एज जहाँ इन्वेस्टिंग करते हैं तो लॉन्ग टर्म को फॉलो करते हैं। और इसी कहानी को बेस बना के याद रखिएगा कि आप अनसक्सेसफुल है तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरा भी अनसक्सेसफुल है। तो आपको सक्सेसफुल होना है तो आप अच्छे से गाइडेंस लीजिए, पढ़िए, समझिए चीज़ों को, और जो यहाँ पर आपको बताते हैं कि इन्वेस्टिंग करिए, इन्वेस्टिंग करिए, तो इन्वेस्टिंग करिए। ट्रेडिंग के पीछे मत भागिए, एक दिन में पैसा कमाने के पीछे मत भागिए, रोजी रोटी मत बनाइए उसे, उसे वेल्थ क्रिएशन के पर्पज से देखिए। वेल्थ क्रिएशन के पर्पज से देखेंगे अच्छा खासा पैसा बनेगा, और रोजी रोटी के पर्पज से देखेंगे तो याद रखिए लॉस खाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.